Hello everyone, welcome to Study Vibes English for class seventh. इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे analienhand बुक का chapter number four, the cop and the anthem. इस चैप्टर का जो नाम है उससे आपको क्या समझ में आता है? जो कॉप है उसका मतलब होता है पुलिसमैन। अमेरिका में या अमेरिकन लैंग्वेज में जो पुलिसमैन है या पुलिस वाला है उसको नॉर्मली क्या कह दिया जाता है? कॉप। और एंथम का मतलब होता है किसी भी रिलीजन, कंट्री का, जैसे कि हमारे यहाँ का नेशनल एंथम है वैसे ही कहीं का म्यूज़िकल कॉम्पोजिशन। ठीक है, अब यहाँ पर ये जो चैप्टर है इसके जो राइटर हैं वो है ohenry। ठीक है, और साथ ही साथ इस चैप्टर के जो मेन कैरेक्टर हैं सोपी, उनके बारे में हम यहाँ पे पहले कुछ डिस्कस कर लेते हैं। सोपी यहाँ पर एक जॉबलेस मैन है, काफ़ी ज़्यादा हेल्पलेस मैन है, उसके पास रोज़गार नहीं है, उसके पास कोई जॉब नहीं है, कोई काम नहीं है उसके पास करने के लिए। ठीक है, वो बहुत ज़्यादा अकेला होता है और मेडिसिन स्क्वायर नाम की जगह है एक, वहाँ के एक पार्क के एक बेंच में वो अकेला बैठा हुआ होता है और काफ़ी ज़्यादा बेचैन होता है, उसको घबराहट हो रही होती है। ऐसा क्यों होता है, उसके लिए हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे। बिफोर यू रीड में हम क्या देखेंगे कि have you ever found yourself in a situation in which what happened was the opposite of what you expected. क्या आपने खुद को एक ऐसी सिचुएशन में कभी पाया है कि आपके साथ जो कुछ हुआ हो वो एकदम उल्टा हुआ हो इस बात के कि जो आपने एक्सपेक्ट किया था, यानी कि आपने सोचा कुछ और हो और हो कुछ और गया। If so you are familiar with the irony of the situation. अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो आपको सिचुएशन की आयरनी के बारे में ज़रूर पता होगा, जो कि ऑफन यानी कि अक्सर एम्बैरेसिंग होता है। आयरनी ऑफ द सिचुएशन का मतलब क्या है? कभी भी हमने जो एक्सपेक्ट किया उसके एकदम उल्टा हो जाना, एकदम उल्टी चीज़ हो जाना। जैसे कि एक फायर स्टेशन जो कि पर्टिकुलरली आग को बुझाने के लिए होता है, अगर वहीं पर आग लग जाए तो, अगर एक पुलिस स्टेशन में ही चोरी हो जाए तो, या फिर एक पायलट को ही ऊंचाई से डर लगता हो, तो ये सब जो है ये सिचुएशन की आयरनी होती है। The story that you are going to read has a number of such situations. और ये जो स्टोरी आप पढ़ने वाले हैं इसमें बहुत सी ऐसी ही सिचुएशंस हैं। Soapy is homeless jobless man. यहाँ पे जो स्टोरी के मेन कैरेक्टर सोपी हैं वो होमलेस और जॉबलेस मैन है, यानी कि उनके पास कोई घर नहीं है, उनके पास कोई जॉब नहीं है, कोई काम नहीं है। Winter is fast approaching and Soapy must have a place to stay. अब हुआ क्या था, वहाँ पर जो मौसम था वो कैसा था कि सर्दियाँ आने वाली थी, फटाफट से आने वाली थी सर्दियाँ, और क्या था, सोपी के पास ना तो रहने के लिए कोई घर था और उसको एक घर ढूंढना था जहाँ पे वो रुक सके। Soapy comes to a decision at last, और लास्ट में सोपी एक ऐसा डिसीजन ले लेता है।
Soapy moved restlessly on his seat in Madison Square. यहाँ पर मेडिसन स्क्वायर नाम की जगह पर एक पार्क है, उस पर एक बेंच लगा हुआ है जिस पे सोपी बैठा हुआ है और वो उसी सीट पर बेचैन इधर उधर हिल रहा है। There are certain signs to show that winter is coming. और आसपास देखने पर ऐसा लगेगा आपको कि बहुत से ऐसे संकेत हैं जिससे लगेगा कि ठंड आने वाली है। कैसे? Birds begin to fly south, जितने भी पक्षी थे वो साउथ की तरफ उड़ने लग गए। People want new warm coat, जो लोग थे वो बाज़ारों से क्या ख़रीदने लग गए, कोट वगैरह ख़रीदने लग गए जो कि गर्म कोट होते हैं पहनने के लिए ताकि सर्दी ना लगे। And Soapy moves restlessly on his seat in the park. और जो सोपी था वो उस टाइम क्या कर रहा था, पार्क में एक सीट पर बैठकर रेस्टलेसली यानी कि बेचैन बैठा हुआ था। When you see these signs you know that winter is near. जब आप ऐसे साइंस को देख लेते हो कि आसपास मार्केट में जो लोग हैं वो भी स्वेटर वगैरह ख़रीदने जा रहे हैं, जो बर्ड्स हैं वो साउथ साउथ की तरफ जाने लगे हैं, तो इससे आपको पता चल जाता है कि जो विंटर है वो पास आने वाली है, सर्दियाँ शुरू होने वाली हैं। A dead leaf fell at Soapy's feet. और एक जो सूखा पत्ता होता है, सर्दियों में अक्सर क्या होता है, जो पेड़ों के पत्ते होते हैं वो सूख जाते हैं और जब हवा चलती है तो वो गिरने लगते हैं। तो ऐसे ही सोपी के पैर पर भी एक पत्ता गिर जाता है। That was a special sign for him that winter was coming. और उसके लिए एक स्पेशल साइन क्या था कि विंटर आ गई है, वो ये था। It was time for all who lived in Madison Square to prepare. और ये सभी के लिए टाइम आ गया था कि मेडिसन स्क्वायर में जो भी लोग रहते हैं वो खुद को विंटर्स के लिए प्रिपेयर कर लें, तैयारी कर लें। Soapy's mind now realise that fact. अब सोपी का जो दिमाग था उसको ये वाली बात जो है समझ में आने लगी थी कि द टाइम हैड कम, समय अब आ गया है। He had to find some way to take care of himself during the cold weather. उसको कोई ना कोई तरीका निकालना पड़ेगा कि इस कोल्ड वेदर में, इतनी ठंड में वो अपने आप का किसी ना किसी तरह ध्यान रख ले। And therefore he moved restlessly on his seat. और यही बात उसको समझ नहीं आ रही थी कि वो कहाँ रहेगा, ठंड आने वाली है, इसीलिए वो बेचैन भी हो रहा था। Soapy's hopes for the winter were not high. अब जो सोपी था वो विंटर के लिए कोई बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं कर रहा था। He was not thinking of sailing away on a ship. वो ऐसा नहीं सोच रहा था कि वो किसी शिप पर यात्रा के लिए जाएगा। He was not thinking of southern skies. वो दक्षिण के आसमान यानी कि साउदर्न स्काई के बारे में कुछ नहीं सोच रहा था। बे ऑफ नेपल्स के बारे में कुछ नहीं सोच रहा था। नेपल्स की जो खाड़ी होती है वहाँ के बारे में कुछ नहीं सोच रहा था। Three months in the prison on Blackwell's Island was what he wanted. लेकिन इन सब के बारे में ना सोचते हुए, ना कि सदर्न स्काइज के बारे में और ना ही बे ऑफ नेपल्स के बारे में, लेकिन वो किसके बारे में सोच रहा था, ब्लैकवेल आइलैंड के बारे में। ब्लैकवेल आइलैंड यहाँ पे क्या है, वो सोच रहा था कि जो तीन महीने की जो जेल होती है ब्लैकवेल आइलैंड में, उसको उस जेल में जाना है और वहाँ अपने तीन महीने गुजारने हैं। Three months of food every day and a bed every night. तीन महीने तक लगातार खाना भी मिलेगा और रात को सोने के लिए बेड भी मिलेगा।
Three month safe from the cold north wind और तीन महीने सुरक्षा मिलेगी जो इतनी ठंडी नॉर्थ से हवाएँ चल रही है उनसे, और साथ ही साथ जो पुलिस वाले हैं वही तुम्हारी रक्षा करेंगे सेफ फ्रॉम कॉप्स जो कॉप्स हैं उनसे भी सुरक्षा मिलेगी। This is what Soapy wanted most in the world और अब सोपी की दुनिया में यही उसकी जो एक इच्छा थी वो बची हुई थी। For years Blackwell's Island has been in his winter home काफ़ी सालों से ऐसा चल रहा था कि ब्लैकवेल आइलैंड की जो जेल थी, वो सोपी के लिए उसका सर्दियों वाला घर बन गई थी। Richer New Yorkers made their plans to go to Florida or to the shore of Mediterranean Sea each winter जो न्यूयॉर्क में रहने वाले लोग हैं और जो कि अमीर हैं, वो क्या प्लान्स बनाते हैं कि वो फ्लोरिडा जाएँगे या फिर मेडिटेरेनियन सी पर जाएँगे, हर विंटर वहाँ पे जाकर अपनी सर्दियों की छुट्टियाँ बिताएँगे। लेकिन Soapy made his small plans for getting to the island लेकिन सोपी ने भी अपने छोटे से प्लान बना रखे थे कि मुझे तो उस आइलैंड पे जाना है। And now the time had come और अब समय आ गया है। Three big newspaper some under his coat and some over his legs had not kept him warm during the park जैसे आप देख सकते हैं, सोपी ऐसे बैठा हुआ है और वो क्या सोच रहा है कि अब समय आ गया है। तो तीन बड़े बड़े न्यूज़पेपर से उसने खुद को ढक रखा था और जो उसने अपने कोट के नीचे भी लगाए हुए थे और कुछ अपनी टांगों के ऊपर रखे हुए थे, अब उसको लग रहा था कि अब इनसे उसको और गर्मी नहीं मिलने वाली है और वो पार्क में रात कैसे गुजारेगा। So Soapy was thinking of the island और इसीलिए सोपी जो है वो आइलैंड के बारे में सोच रहा था। There were places in the city where he could go and ask for food and a bed अच्छा सिटी में ऐसी बहुत सी जगहें हो सकती हैं जहाँ सोपी जाकर खाना मांग ले और रात को रहने के लिए वहाँ पे स्टे करने के लिए एक बेड मांग ले। These would be given to him और शायद उसको कोई ये दे भी दे। He could move from one building to another वो एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग जा सकता है, ठीक है? और यहाँ पर हम जब इस पेज पर आए हैं तो हाँ यहाँ पे देखो जो सदर्न स्काइज है, जिसके बारे में सोपी सोच रहा होता है तो यहाँ पर जो आप वर्ड मीनिंग में देखोगे सदर्न स्काइज का मतलब क्या है? वार्मर प्लेसेस यानी कि जो सोपी है, अभी तक की स्टोरी में ये पता चला है कि उसको बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि वो वहाँ कहीं जाएगा, वो तो बस कहाँ जाना चाहता है? ब्लैकवेल आइलैंड जाना चाहता है। ब्लैकवेल आइलैंड क्या है? एक जेल है, ठीक है? और वहाँ पे क्या होगा, उस जेल में जाने के बाद जो गवर्नमेंट है, वो उसके रहने और खाने का ख्याल रखेगी। इसलिए सोपी सदर्न स्काइज के बारे में ना सोचते हुए, यानी कि किसी गर्म जगह के बारे में ना सोचते हुए ब्लैकवेल आइलैंड के बारे में सोचता है। But he like Blackwell Island better. वो क्या कहता है कि वो किसी भी बिल्डिंग बिल्डिंग जाकर खाना मांग सकता है, स्टे करने के लिए उनका बेड मांग सकता है, लेकिन उसको ब्लैकवेल आइलैंड ज़्यादा बेटर लगता है। सोपी स्पिरिट वॉज प्राउड, यानी कि जो सोपी है वो थोड़ा सा घमंडी है। If he went to any of these places, यहाँ पे घमंडी कह लो या फिर कह लो खुददार है, ठीक है, वो जल्दी किसी की हेल्प लेना नहीं चाहता है। अगर वो इन इन जगहों पर जाएगा तो क्या होगा, there were certain things he had to do, उसको कोई भी घर दे देगा, खाना दे देगा, लेकिन हो सकता है उसे कोई काम बोल दे कि तुम इसके बदले में हमारे लिए ये कर दो तो हम तुम्हें खाना दे देंगे या फिर रात को रहने की जगह दे देंगे। In one way or another he would have to pay for what they give him. तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली सोपी को कुछ ना कुछ तो देना ही पड़ेगा, इसके बदले में लोग इसको कुछ दें। They would not ask him for money, हो सकता है वो सोपी से पैसे ना मांगे, but they would make him wash his whole body, लेकिन वो कहेंगे कि तुम इतने गंदे क्यों बने हुए हो, तुम्हें नहा कर आना चाहिए। They would make him answer question, मुझसे कई सारे सवाल पूछेंगे, तुम कहाँ से हो, इधर उधर क्यों भटक रहे हो। They would want to know everything about his life, वो सोपी की ज़िंदगी के बारे में सब कुछ जानना चाहेंगे। No prison was better than that. और फिर सोपी क्या सोचता है कि नहीं, जो जेल है, जो प्रिजन है, वही सबसे बेटर है। The prison had rules that he would have to follow. ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, जेल में कुछ नियम कानून होंगे जिसको उसे फॉलो करना होगा। But in prison a gentleman own life was still his own life. लेकिन जेल में एक जेंटलमैन वाली ज़िंदगी, एक सज्जन वाली जो ज़िंदगी होती है वो अकेली ज़िंदगी होती है। Soapy having decided to go to the island at once began to move towards his desire. फिर सोपी ने डिज़ायर, अपनी डिज़ायर यानी कि जो अपनी इच्छा थी कि उसको आइलैंड पे जाना है, उसको डिसीजन में भी ले लिया, उसने डिसाइड कर लिया और अपनी वो डिज़ायर की तरफ, अपनी इच्छा की तरफ अब वो आगे बढ़ने लगा। इस चैप्टर का जो पार्ट सेकंड है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आई होप आपको पार्ट वन क्लियर हो गया होगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you. And one more thing, जो लिंक है आपको इस चैप्टर के सेकंड पार्ट के लिए वो कहाँ पे मिलेगा, कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस चैप्टर का लिंक पार्ट टू का प्रोवाइडेड है।